हेलो प्यारे दोस्तों, तो आज के इस video में हम क्लास 11th का आपका economics का syllabus डिस्कस करेंगे, जो कि आपका सेशन 2023-24 के एग्ज़ाम के लिए है। यानी कि जो आप इस बार एग्ज़ाम देंगे तो इस एग्ज़ाम के लिए ही आपका ये economics का syllabus है। तो चलिए शुरू करते हैं। और ये syllabus जो है DOE ने इशू किया है। तो सबसे पहले आपका Mid Term Exam होगा, फिर उसके बाद आपका Final Term का एग्ज़ाम होगा। तो मैं आपको सबसे पहले Mid Term Exam का syllabus बताने जा रहा हूँ, फिर उसके बाद मैं आपको Final Term का syllabus बताऊँगा। तो economics में देखिए आपके पास टोटल दो बुक्स हैं। एक तो आपका है स्टैटिस्टिक्स फॉर economics, ठीक है। तो इस बुक में से आपका यूनिट वन जो कि है इंट्रोडक्शन, या फिर इसे आप फर्स्ट चैप्टर भी कह सकते हैं जिसका नाम है इंट्रोडक्शन। तो फर्स्ट चैप्टर आपके Mid Term Exam में आएगा, तो इसीलिए आपको फर्स्ट चैप्टर को अच्छे से करना है, ठीक है। यहाँ पर देखिए इसके टॉपिक्स भी लिखे गए हैं, इंपॉर्टेंट what is economics, इसी तरह से ये सारे टॉपिक्स लिखे गए हैं। तो इस चैप्टर से ये जो टॉपिक्स लिखे हैं इन्हें आप तो ज़रूर कर लेना। इसके अलावा पूरा चैप्टर तो आपको पढ़ना ही है, लेकिन इन टॉपिक्स को आप अच्छे से कर लेना, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट आपका है यूनिट टू, जो कि है यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यूनिट टू में आपका देखिए एक तो चैप्टर आपका है कलेक्शन ऑफ डेटा, इसके अलावा चैप्टर आपका है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा, इसके अलावा प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा। तो ये तीन चैप्टर्स भी आपके Mid Term Exam में आएंगे यूनिट टू में से, ठीक है। या फिर आप ऐसे भी कह सकते हैं कि आपका फर्स्ट चैप्टर इंट्रोडक्शन का है, सेकंड चैप्टर है collection of data, third chapter है ऑर्गेनाइजेशन ऑफ डेटा और फोर्थ चैप्टर है प्रेजेंटेशन ऑफ डेटा। तो ये भी चैप्टर्स आपके Mid Term Exam में आएंगे। इसके अलावा आपका यूनिट थ्री में से देखिए ये आपका चैप्टर का नाम है मेजर्स ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी, तो ये भी आपका चैप्टर Mid Term Exam में आएगा, ठीक है। तो आपके पास जो फर्स्ट बुक है स्टैटिस्टिक्स फॉर economics, तो इसमें से कौन-कौन से चैप्टर्स आपके Mid Term Exam में आ रहे हैं वो मैंने आपको बता दिया। अब इसके बाद जो आपके पास दूसरी बुक है इंट्रोडक्टरी माइक्रो economics, तो इसमें से देखिए आपके Mid Term Exam में क्या-क्या आएगा। एक तो आपका यूनिट फोर है इंट्रोडक्शन वाला, तो ये इंट्रोडक्शन जो है ये आपका चैप्टर Mid Term Exam में आएगा, दूसरी वाली बुक, सेकंड वाली जो बुक है उसमें से। इसके अलावा यूनिट फाइव में देखिए कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम एंड डिमांड, तो इसमें जो आपका यूनिट फाइव है इसमें से आपका देखिए एक तो चैप्टर आपका है कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम, इसके अलावा सेकंड चैप्टर आपका है Indifference curve analysis of consumers equilibrium. तो ये जो चैप्टर्स के नेम हैं ये आप देख सकते हैं, ये आपके Mid Term Exam में आएंगे सेकंड वाली बुक में से, ठीक है। इसके अलावा नेक्स्ट आपका यूनिट 6 में से देखिए, ये जो चैप्टर हैं ये आपके आएंगे Mid Term Exam में। तो जो जो चैप्टर्स आपके Mid Term Exam में आ रहे हैं दोनों ही बुक में से, वो मैंने आपको बता दिया। जितना भी मैंने आपको चैप्टर्स बताया है यही सब आपके Mid Term Exam में आएगा। अब आपके Final Term के syllabus की बात कर लेते हैं। तो Mid Term Exam का जो syllabus है वो आपका 15 सितंबर तक कंप्लीट हो जाएगा, फिर उसके बाद आपका Mid Term Exam start होगा, ठीक है। अब इसके बाद जो आपका Final Term का syllabus है उसमें Mid Term Exam वाला syllabus भी आएगा, यानी कि जो जो मैंने आपको चैप्टर्स Mid Term Exam वाले बताए थे वो सब आपके Final Term में भी आएंगे। और इसके अलावा क्या क्या आएगा, तो आपके पास जो फर्स्ट वाली बुक है स्टैटिस्टिक्स फॉर economics, तो इसमें से यूनिट थर्ड में से देखिए कॉरिलेशन आएगा आपका, इसके अलावा इंट्रोडक्शन टू इंडेक्स नंबर आएगा आपका, ठीक है। तो ये भी आपका Final Term में आएगा। जो आप देख रहे हैं ये चैप्टर्स, ये आपके Final Term में आएंगे फर्स्ट बुक से, ठीक है। इसके अलावा जो मैंने आपको Mid Term Exam वाले चैप्टर्स बताए थे वो भी आएंगे और ये भी आपके Final Term में आएंगे। इसके बाद जो सेकंड बुक है आपका इंट्रोडक्टरी माइक्रो economics, तो इसमें से देखिए यूनिट 6 में से आपका revenue, producers equilibrium, supply, price elasticity of supply, तो ये चैप्टर्स आपके Final Term में आएंगे। इसके अलावा आपका यूनिट 7 में से देखिए सिंपल एप्लीकेशंस, इसके अलावा यहाँ पर यही आपका Final Term का syllabus है। इसके बाद ये जो आप देख रहे हैं ये प्रोजेक्ट्स वगैरह हैं, इन्हें आप पढ़ सकते हैं, ठीक है। ये syllabus का जो पीडीएफ है ये मैं आपको सेंड कर दूंगा Telegram Group पर। अगर आपने Telegram Group ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो आपका syllabus जो है वो पूरा यहाँ तक है, ठीक है। तो I hope आपको syllabus अच्छे समझ में आ गया है। तो वीडियो को लाइक कर देना, अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर देना, अपने क्लासमेट्स के ग्रुप में शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लेना ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो पाए। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।